Welcome to Network Kings.
तो सबसे पहले आपको ये वाला मोड दिखेगा, इसे बोलते हैं यूजर मोड। तो आप चाहे ये वाला सिंबल बना लो अपनी कॉपी में और लिख लो दिस इज यूजर मोड. तो यूजर मोड का मतलब ये है कि आप छोटी बेसिक ट्रबल शूटिंग कर सकते हैं। तो अगर आप प्रिविलेज मोड पे जाना चाहते हैं तो आपको इनेबल करना पड़ेगा। तो अब मैं कौन से मोड पे हूँ? प्रिविलेज मोड पे। ये कौन सा मोड है? प्रिविलेज मोड। अगर मैं इसे वापस जाना चाहता हूँ किससे? प्रिविलेज मोड से वापस यूजर मोड पे, तो आपको एग्जिट करना है सिर्फ। इनेबल आ गया, यहाँ इनेबल लिखते हैं, फिर से प्रिविलेज पे आ गया। या आप डिसेबल भी लिख सकते हैं, इससे भी डिसेबल से भी वापस चला जाता है, बट एग्जिट ही करते हैं सारे मोस्टली। तो इनेबल सबसे पहले याद रखना है कि यूजर मोड से प्रिविलेज मोड पे जाने के लिए आपको क्या देना है? इनेबल। इसके बाद आपको देना है कॉन्फ़िगर टर्मिनल। ये किस मोड पे लाएगा आपको? ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन, मतलब राउटर का सबसे ज्यादा कॉन्फ़िगरेशन यहीं पे होती है। इसे क्या कहते हैं? ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड। पूरा राउटर का एक तरह से पूरा हैंडल हो जाता है इस मोड से। तो सबसे बड़ा मोड यही है। तो अगर आप यहाँ से पूरा काम कर चुकते हैं, चुके हैं तो यहाँ पे एग्जिट करेंगे। तो इसके बाद प्रिविलेज पे आ गया, दोबारा से एग्जिट। तीन मोड है, सिंपल यूजर, यहाँ पे इनेबल लिखना है और यहाँ पे कॉन्फ़िगर टर्मिनल लिखना है। तो ये होता है आपका यूजर मोड, प्रिविलेज मोड और ग्लोबल मोड। इसके बाद एक इंटरफेस मोड आएगा, वो जैसे मैं बताऊंगा। तो इंटरफेस थोड़ा सा बताता हूँ। जैसे राउटर के जब पोर्ट होते हैं, जैसे आप जब आप cable लगाओगे ना तो राउटर को पूछेगा कौन से पोर्ट है। देखो F A zero zero, F A zero slash one, यानी जब आप कॉन्फ़िग फिजिकल में जाओगे, इसे जूम इन करोगे तो आप देख पाओगे कि ये जो है पोर्ट्स होते हैं। तो इसमें हम पोर्ट्स ऐड भी कर सकते हैं यहाँ से ऑफ करके, तो मैं बाद में दिखाऊंगा। तो जैसे राउटर स्टार्ट हुआ और हम इसके सी एल आई पे आ गया, राउटर पे क्लिक किया और यहाँ पे फिजिकल पे होगा बाय डिफॉल्ट, सी एल आई पे टिक करना है। तो सी एल आई पे टिक करने के बाद आपको ऐसा दिखेगा, ऐसे। तो इसे इनेबल करोगे और यहाँ कॉन्फ़िगर टर्मिनल लिखोगे, तो उसके बाद आप कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो। तो ये थे मेरे यूजर मोड, प्रिविलेज मोड और ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड। अब इसकी console connectivity कैसे लेते हैं वो देखते हैं। तो console connectivity के लिए क्या होता है कि आपका पीसी है मान लो, मतलब console connectivity यानी जो cable होता है ना, राउटर अगर आप लगा रखा है, पैकेट ट्रेसर तो इजी सॉफ्टवेयर है कि राउटर पे क्लिक करो सी एल आई आ गया। पर रियल टाइम में जब आपके हाथ में इतना बड़ा डिवाइस रख दिया जाएगा तो आप क्या करोगे? तो सबसे पहले आपको एक rollover cable लेनी पड़ेगी दो, जो कि ऐसी दिखेगी ये।
या ये। तो ये होती है rollover cable. ये इंडिया में two thirty nine approx four three four dollars की है। तो ये जो cable होती है ये वाली आपकी पीसी में लगेगी और ये राउटर के पोर्ट में लगेगी। ये किसमें लगेगी? राउटर के पोर्ट में। तो जब आप ये लगा देते हो तो आपको पुट्टी एक सॉफ्टवेयर होता है जो कि एक्सेस करता है। ये सॉफ्टवेयर फ्री में भी डाउनलोड कर सकते हो, फ्री वे रही। तो जब आप सॉफ्टवेयर फ्री में डाउनलोड कर लेते हो तो इसको मैं डाउनलोड भी कर लेता हूँ इसमें। हार्डली एक दो एमबी का होता है ये। तो आपका अगर 64 बिट है तो आप एक्स सिक्सटी फोर होता है वो यूज़ करो, तो ये भी चल ही जाएगा I think. Five five thirty two K B का था सिर्फ। तो जस्ट मेरा एक दो सेकंड और। तो ये है सॉफ्टवेयर। तो यहाँ जो भी राउटर का आईपी एड्रेस होगा वो डलेगा। अब राउटर का कोई आईपी एड्रेस है ही नहीं है। अब देखो, क्योंकि ये नया राउटर है, अब राउटर के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जो भी आपका पुट्टी सॉफ्टवेयर है तो cable लगाइए, आपको सीरियल पे क्लिक करना पड़ेगा। तो सीरियल पे आप जब क्लिक करेंगे, ओपन करेंगे यहाँ से, तो राउटर का आपको एक्सेस तब मिलेगा। तो राउटर का एक्सेस अब पैकेट ट्रेसर में कैसे दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये देखो एंड डिवाइसेस, कंप्यूटर लगाया और यहाँ पे कौन सी cable लगाई, ये console cable, इसी को rollover cable बोलते हैं। तो console यानी राउटर के कौन से पोर्ट में लगी, console, और ये इसके कौन से पोर्ट में लगी, आर एस टू थर्टी टू यानी सीरियल पोर्ट, ठीक है। तो आर एस टू थर्टी टू जो होता है आपका सीरियल पोर्ट होता है एक तरह से। तो यहाँ से मिली। अब इसके अंदर पुट्टी तो है नहीं, बट पीसी पे आप जब क्लिक करोगे, यहाँ पे डेस्कटॉप पे जाओगे, डेस्कटॉप पे आपको हाइपर टर्मिनल मिलेगा, हाइपर टर्मिनल। अगर आजकल वैसे विंडोज एक्सपी वगैरह नहीं यूज होती, नहीं तो पहले जो पुट्टी से सॉफ्टवेयर मोस्टली जो यूज होता था उसका नाम था हाइपर टर्मिनल, हाइपर टर्मिनल। आजकल पुट्टी वगैरह से यूज करते हैं। तो टर्मिनल पे क्लिक करोगे, देखो बाय डिफॉल्ट ये जो 96 बिट्स पर सेकंड होती है, क्योंकि जब आप पुट्टी भी कर रहे थे ना, फिर से चला गया आई थिंक कहीं, ये देखो सीरियल पे करोगे बाय डिफॉल्ट स्पीड जो होती है 96 बिट्स पर सेकंड होती है। मतलब जो आपस में डेटा ट्रांसफर कर रहे हैं, डेटा तो नहीं कर रही है, मतलब console जो अपना सी एल आई इसकी तरफ भेज रहा है वो 9600 की स्पीड पे भेज रहा है, 9600 बिट्स पर सेकंड। तो अगर आप और कुछ सिलेक्ट करोगे तो वो शो ही नहीं होगा। जब आप ओके कर दोगे तो देखो राउटर वही आ गया।
तो यहाँ पे टेक्स्ट बहुत छोटा होता है, इसलिए क्या सबसे इजी यही है कि पैकेट ट्रेसर पे राउटर पे क्लिक किया और सीएलआई पे क्लिक किया और यहीं से आ गया। अब अगर आपका ये भी फॉन्ट छोटा आ रहा है तो टूल्स में जाओ, सॉरी ऑप्शंस, प्रेफरेंसेस, यहाँ पे आएगा फॉन्ट, और फॉन्ट आप यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आठ या दस होगा, तो मैंने थर्टीन या ट्वेल्व किया हुआ है, तो अप्लाई कर दो यहाँ से, तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये थी मेरे आज के यूजर मोड्स, प्रिविलेज मोड और आपका ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड, और हमने देखा कि how to connect console cable. और आजकल पता क्या, जो ये वाला पोर्ट है ना, R S two thirty two port, ये दिखाता हूँ मैं आपको, तो ये सीरियल पोर्ट की तरह होता है। अगर कोई सही इमेज दिख जाती है, हाँ ये देखो कंप्यूटर के पीछे ये वाले होते थे पहले, ये देखो सीरियल, जिसमें हम पहले प्रिंटर वगैरह अटैच होते थे, सीरियल पोर्ट्स टाइप होते हैं। ये राउटर के सीरियल नहीं, पीसी वाले सीरियल हो रहे हैं, पीसी के जो पोर्ट होते थे इनको R S two thirty two port बोलते थे। तो ये अब क्या ऑब्सोलीट हो गए, अब क्या आ गई यूएसबी केबल्स आ गई। तो आजकल ये cable भी आती है, एक तो कि सीधा आप USB, USB to serial cable ले लो, देखो सीधा यूएसबी में लगाया और यहाँ से आपने राउटर में लगाया और पुट्टी में गए और पुट्टी में थ्रू आपने 9600 बिट्स पर सेकंड किया और ओके किया, तो आपको कैसा शो होगा, राउटर का एक्सेस मिल गया जैसे आपको। तो जैसे यहाँ पे गए, पुट्टी किया और 96 किया, ओके, तो आपको राउटर का सीएलआई ऐसे आ जाएगा। तो ऐसे कनेक्ट करते हैं console cable. तो आपका अगर लाइनक्स वगैरह है तो लाइनक्स में मिनी कॉम वगैरह भी एक सॉफ्टवेयर होता है, तो उसके थ्रू आप कर सकते हो। तो इंटरनेट पे आप एक आधा ब्लॉग पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगा। तो हाइपर टर्मिनल भी एक विंडोज का आता है, अगर आप पुट्टी नहीं यूज करना चाहते तो एक हाइपर टर्मिनल भी आता है। बट आजकल इन्होंने क्या कर दिया, लाइनक्स एक्सपी में तो फ्री था, बट हाइपर टर्मिनल अब वो बना नहीं रही विंडोज, तो ये कोई और वो है दूसरी कंपनी जो ऐसा बना रही है इसके नाम पे हाइपर टर्मिनल। बट ये क्या है, पेड है ये, I think thirty forty dollars, but इतना ज़रूरत नहीं है। मैंने बताया कि पुट्टी और बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, तो हाइपर टर्मिनल प्राइवेट एडिशन ये करके आ रहे हैं, तो इसमें सिंपल वही है ना, इसमें भी वही होगा, नेक्स्ट नेक्स्ट करोगे तो आपको एक्सेस मिलेगा। तो आपको बट चूज क्या करना है पुट्टी में, यहाँ पर सीरियल और यहाँ पे 9600 ही रहने देना है, यहाँ पर ओके कर देना तार लगाने के बाद, तो आपको पूरा एक विंडो आ जाएगा और उसका एक्सेस मिल जाएगा।
तो और भी देखते हैं, कुछ और याद आया तो वो हम नई वीडियो में डालेंगे। तो अब ये अगर इंडिया वगैरह किसी कंट्रीज में cable नहीं मिल रही तो आप क्या करो, सिंपल ये वाली तो मिलती है, देखो ई बे डॉट इन या अमेज़न पे R J forty five to D B nine, ठीक है। तो आपको U S B to serial adapter लेना पड़ेगा। वो कैसे मिलेगा, you adapter in India. सबसे सही है इंटरनेट से ही एक्सेस करो। तो ये देखो वन एट्टी रुपीज़ का ये अडेप्टर मिल रहा है कि सीरियल वाली cable इधर लगाई, ये वाला ये देखो ये भी अडेप्टर है। ईबे पर ऐसी छोटी मोटी चीज़ें आसानी से मिल जाती हैं। तो ये देखो ये मतलब ये पुराने वाली जो केबल्स हैं हमारी, मान लो ये वाली ले ली, तो ये वाली जो cable होगी ये किस में लगेगी, इसमें, और ये वाली जो cable होगी ये वाली मतलब कोई यूएसबी वाली cable होगी ये अपने कंप्यूटर में लगाओगे, और ये वाली इसके बैक साइड पे यानी यहाँ पर। तो ऐसे चलता है। ये ट्राई करो, बहुत इजी है, ऐसा नहीं है कि लग रहा हो कॉम्प्लेक्स है, बट बेसिकली आप अगर आप ccna वगैरह भी कर रहे हैं तो सिस्को के एग्जाम में आपको कोई राउटर नहीं दे दिया जाएगा हाथ में कि आपको सीरियल cable कनेक्ट करनी है। अगर आपको राउटर का एक्सेस यानी रिमोटली एक्सेस मिलेगा, सिंपल राउटर पे जब आप क्लिक करोगे तो ऐसे ही आपको सीधा सी एल आई एक्सेस मिलेगा उसका। C C N A, C C N P, even C C I तक की लैब्स में आपको रियल हार्डवेयर का एक्सपोजर भी नहीं मिलेगा। बट हाँ, अगर आप ले सकते हो तो बढ़िया है। अगर ईबे वगैरह से अगर कोई एक छोटा मोटा राउटर है स्विच लेके प्रैक्टिस करके तो उसे वो दोबारा आप सेल कर सकते हो। So thank you for for watching.